Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK latest info. तो आज की इस वीडियो में हम एक बार फिर से JKP SI की जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ हम स्टार्ट कर चुके हैं, इसका आज हमारा डे टू है। डे वन में हमने 25 क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे, आज हम 26 से लेके क्वेश्चन नंबर 54 तक जा रहे हैं। हमारी कोशिश रहती है हम तकरीबन सभी सब्जेक्ट्स को टच करना स्टार्ट करेंगे और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके तो आप अपने से पहले इसको अटेम्प्ट भी कर सकते हो, अटेम्प्ट करने के बाद आप इस वीडियो को देखना भी स्टार्ट कर सकते हो। और उनके जो पीडीएफ वगैरह हैं वो सभी आपको 25 तारीख से, आज 23 तारीख है, 23 फरवरी ना, 25 फरवरी से हमारी एप्लीकेशन Aks Classes पर मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे ये पीडीएफ भी मिलता रहेगा। जो 200 क्वेश्चन Jkssb के हमने करवाए थे, जो जम्मू कश्मीर से रिलेटेड थे, वो भी मिलते जाएंगे। current affairs वगैरह भी वहाँ पे मिलते जाएंगे। वो एक अलग से कोर्स में रहेंगे, वो आप सबके लिए फ्री रहने वाले हैं। आप वहाँ पे जाके तो डाउनलोड करना चाहो डाउनलोड कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। आज के फर्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर हम बात करते हैं। ये जो पहले 26 क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके थे, हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ, डायरेक्टली वहाँ पे जाके चेक करना स्टार्ट करते हैं। जो पहले क्वेश्चन उनके आंसर भी अपडेट कर दिए हुए थे हमने ऑलरेडी। क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में है। यहाँ पर पूछा गया है, which Indian city was gifted by the Portuguese as dowry to Charles second. कौन सी इंडियन सिटी ऐसी है जो पुर्तगालियों के द्वारा दहेज पे दे दी गई थी चार्ल्स सेकंड को? तो आप सभी को पता है, इंडियन हिस्ट्री आप पढ़ चुके हो। चार्ल्स सेकंड की बात करें जो कि इंग्लैंड का था, इसे दहेज में कौन सी जगह दे दी गई थी? बॉम्बे जो है वो दहेज में दे दिया गया था। तो ऑप्शन में मुंबई है, हम मुंबई को टिक कर देंगे। आपको पता है शादी हुई थी कैथरीन ऑफ ब्रेगेंजा से शादी हुई थी वहाँ पर। तो जब हमने स्टार्टिंग में पढ़ा भी था कैसे एक दूसरे से अंग्रेज लड़ाइयाँ वगैरह कर रहे थे, तो पुर्तगालियों से कैसे निपटारा पाया था, शादी कर ली थी, मैट्रिमोनियल अलायंस बना दिया था, दहेज में बॉम्बे मिल गया था, कहानी खत्म हो गई थी। तो सिंपल क्या है, मुंबई आपका option number A correct answer हो जाएगा। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ, यानी कि क्वेश्चन नंबर 27 की बात कर लेते हैं। यहाँ पे पूछा गया है, who was the governor general who change the official language of the courts of justice from Persian to English. भाई कौन सा गवर्नर जनरल ऐसा था जिसने जो ऑफिशियल लैंग्वेज हुआ करती थी कोर्ट की, कोर्ट वगैरह की, इसको पर्शियन से चेंज करके English में डाल दिया था। पहले पर्शियन में हुआ करता था सब कुछ, अब English लैंग्वेज करा दी थी। वो कौन सा गवर्नर जनरल था, इनमें सबसे वो पूछा गया है। तो Lord William Bentinck, option number B, ऐसे याद रखना कि बैन लगा दिया था। तो लॉर्ड विलियम बेंटिक यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन्होंने क्या कर दिया था, पर्शियन से English कर दी थी, लैंग्वेजेस वगैरह चेंज कर दी थी। Who of the first who of the following laid the first rail line in India. इनमें से ऐसा कौन है जिसने पहली रेलवे लाइन इंडिया में बिछाने का काम स्टार्ट करवाया था? तो Lord Cornwallis, Lord William Bentinck, Lord Hardinge या लॉर्ड डलहौजी। तो यहाँ पे लॉर्ड डलहौजी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आपको पता है कि इसका जो स्टार्टिंग वगैरह थी 1853 में हमारे इंडिया में रेलवे लाइन स्टार्ट कर दी गई थी। बॉम्बे से थाने के लिए ट्रेन थी। अगर हम बात करें लेंथ थी बॉम्बे से लेकर थाने वाली चौंतीस किलोमीटर इसकी लेंथ थी। तो इस तरह की बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पता होगा। और अगर साउथ इंडिया की बात करेंगे, ये तो पूरे इंडिया में तो 1853 में स्टार्ट हो गई थी। अगर स्पेशली साउथ इंडिया की बात करेंगे तो तीन साल के बाद 1856 में जो है वो वहाँ पर भी रेलवे लाइन ओपन करी गई थी मद्रास वगैरह के द्वारा।
इसी के साथ आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 की बात करते हैं। अर्थ का डिस्टेंस, देखो वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन हिस्ट्री वगैरह हम सब कुछ पढ़ चुके हैं, कुछ टॉपिक्स कुछ बातें ऐसी होती थी जो वहाँ पर नहीं डिस्कस कर पाए थे, वो क्वेश्चन सीरीज में कवर होता जाएगा। अर्थ का डिस्टेंस कब कम पड़ जाता है सन से, जैसे हमारे पास ये सन है, इसके चार सौ धरती चक्कर लगा रही है इस तरह से ना, तो एक टाइम आपको बताया था जब सन और अर्थ के बीच का डिस्टेंस कम होता है, और एक टाइम ऐसा था जब डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। जब डिस्टेंस कम होता है उसको पी से कुछ कहते थे, अगर आपको याद हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दो, है ना, पी वाली कुछ टर्म्स थी वहाँ पे। तो इस टाइम पे जो डिस्टेंस हुआ करता था वो डिस्टेंस जो कम हुआ करता था वो कौन से मंथ में हुआ करता था, आपसे ऑप्शंस में इस तरह से पूछा गया। तो वो मंथ आप सभी को पता होगा, जनवरी का मंथ था, 3 जनवरी की बात करेंगे, option number A correct answer हो जाएगा। और फारदेस्ट वाला डिस्टेंस जो था वो जुलाई वाला महीना हुआ करता था। अब डेट क्या है, इसको बोलते क्या थे, ये पी से था, ये कुछ ए से था, अगर नाम वगैरह याद आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दो। इसी के साथ आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 30 की बात करते हैं। बट आप वीडियोस को शेयर भी करते रहो, आप वीडियोस को शेयर करोगे हमें अच्छा लगेगा, हम और बेटर वे में आपके लिए काम करते जाएंगे। तो अपने वीडियोस को शेयर करना है, बस इतना सा काम आपने करना है, और वीडियोस कैसी लग रही हैं वो भी बताते जाना। क्वेश्चन नंबर 30 की बात करते हैं, which country is the leading producer of oranges. कौन सी कंट्री जो है इनमें से लीडिंग प्रोड्यूसर है ऑरेंजेस की, फ्रांस, स्पेन, इटली या फिर ब्राज़ील। तो बताइए इन चारों में से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ब्राज़ील जो है वो लीडिंग प्रोड्यूसर है ऑरेंजेस का। अगर मिल्क का पूछ लेगा तो कौन है भाई, इंडिया है। ऑरेंजेस का पूछ रहा तो कौन सा है, ब्राज़ील हो जाएगा। पहले नंबर पर ब्राज़ील आ जाता है, दूसरे नंबर पर यूएस आ जाएगा, तीसरे नंबर पर चाइना आ जाएगा। तो ये भी याद कर लेना भाई। आगे चलते हैं, <clears throat> सॉरी क्वेश्चन नंबर 31 की बात कर लेते हैं। Which one among the following river does not flow into the Bay of Bengal. इनमें से कौन सी रिवर है जो बे ऑफ बंगाल में जाके नहीं गिरती है। आपको पता है अगर पेनिनसुलर इंडिया की बात करें, इस तरफ बे ऑफ बंगाल आता है, इस तरफ अरेबियन सी आता है। तकरीबन यहाँ की जो भी नदियों की हम बात करते हैं, यहाँ की ना हो या चाहे ऊपर की भी हो, तकरीबन मैक्सिमम नदियाँ कहाँ पे जाके गिरती हैं, कहाँ पे ड्रेन होती हैं, बे ऑफ बंगाल में। लेकिन इंडस सिस्टम की बात करते हैं, वो तो आ रहा था हमारे पास इंडस रिवर सिस्टम की नदियाँ आ रही थी अरेबियन सी में, लेकिन यहाँ पे इंडस रिवर की तो कोई नदी है नहीं है। लेकिन इनमें से कौन सी ऐसी नदी है जो बे ऑफ बंगाल में नहीं गिरती, बल्कि अगर बे ऑफ बंगाल में नहीं गिरी तो अरेबियन सी में गिर जाएगी ना, तो वो कौन सी नदी है आपसे यहाँ पर ये पूछा गया। तो वह ताप्ती नदी, तापी भी कहा जाता है, आप सभी ने इसके बारे में पढ़ा होगा, ताप्ती नदी बोलो, तापी नदी बोलो, है ना। मध्य प्रदेश से ओरिजिन वगैरह आता है, मध्य प्रदेश से निकलते हुए यहाँ पे गल्फ ऑफ गुम्बत आता है, गुजरात वाले साइड से, वहाँ से होते हुए कहाँ पे चल जाती है, अरेबियन सी में चल जाती है। तो बाकी नदियाँ कहाँ जा रही हैं, बे ऑफ बंगाल में, और ये नदी कहाँ पे आ रही है, अरेबियन सी में। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 32 की बात करते हैं। In which of the following islands of India is an active volcano found. India के आपको पढ़ाया था ना एक्टिव वॉल्केनो, दो तीन टाइप के वॉल्केनो आपको पढ़ाए थे। इसमें से इंडिया की बात करेंगे, इंडिया के कौन से आइलैंड में एक्टिव वॉल्केनो आपको देखने को मिलेगा, Car Nicobar island, Vancouver island, Barren island या इनमें से कोई भी नहीं। तो बैरन आइलैंड इंडिया का जो है वहां पर आपको एक्टिव वॉल्केनो मिलता है। ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बैरन आइलैंड है कहाँ पर है, अंडमान सी में है, अंडमान वाले साइड में आता है। और अगर कह सकते हो कि साउथ एशिया में, क्योंकि साउथ एशिया में आपको ट्रिक्स क्या बताता है, साउथ एशिया में कौन सी कौन सी कंट्रीज आती हैं, तो कहा जाता है कि साउथ एशिया का अकेला एक्टिव वॉल्केनो ये वाला बैरन आइलैंड वाला ही है।
इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 33 की बात करते हैं। Yellow revolution is associated with the production of, yellow revolution जो है वो किससे कनेक्टेड है इन ऑप्शंस की हेल्प से देखा जाएगा तो पोल्ट्री से रिलेटेड है, ऑयल सीड्स, सनफ्लावर या फिर गोल्ड से रिलेटेड है। यहाँ पर बात की जा रही है येलो रिवॉल्यूशन की, तो येलो रिवॉल्यूशन किससे रिलेटेड है अगर हम बात करेंगे, देखो चलो ये है ऑयल सीड से, नाम से पता लगता है आपको। जहाँ तक पोल्ट्री की बात है, पोल्ट्री का आपको पता है, पोल्ट्री बोलो एग बोलो, वो सिल्वर रिवॉल्यूशन से जुड़ा हुआ था। लेकिन येलो रिवॉल्यूशन की बात करेंगे वो ऑयल सीड से जुड़ा हुआ था ना, तो आप थोड़ा रिलेट भी कर सकते हो। लेकिन एग्जाम में अगर ईयर की पूछेंगे तो 1986 के करीब स्टार्ट हुआ था, 86 87 में हुआ था। लेकिन अगर आपसे पूछा जाएगा कि मेरे एग्जाम में पूछा जाता है कि who is known as the father of yellow revolution in India, yellow revolution जो इंडिया में होता है उसका फादर किसे कहा जाता था, तो वो भी आपको नाम याद रखना है, सैम पिट्रोडा जो है इन्हें father of yellow revolution in India कहा जाता है। ये दो पॉइंट्स यहाँ से याद कर लेना, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की बात करते हैं। Black soil of India is highly suited for the production of, black soil जिसे रेगुलर सॉइल भी कहा जाता है, इसे मॉइस्चर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, तो ये किसके लिए मैक्सिमम सूट करता है कि हाँ किसकी प्रोडक्शन के लिए बेटर आता है ब्लैक सॉइल, कॉटन के क्रॉप के लिए, क्योंकि कॉटन को मॉइस्चर ज़्यादा चाहिए तो इस, इस मिट्टी में मॉइस्चर ज़्यादा होता है, इसलिए ब्लैक सॉइल जो कॉटन के लिए बेस्ट मानी जाती है, रेगुलर सॉइल भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की बात कर लेते हैं। इन विच शेड्यूल, अभी स्टार्टिंग के पहले दो दिन चल रहे हैं ना अभी, तो अभी आपको तो डिफिकल्ट क्वेश्चन मिल नहीं रहे होंगे, लेकिन धीरे धीरे अभी क्वेश्चन का डिफिकल्ट लेवल भी मिलता जाएगा, टेंशन मत लो, सारे हर तरह के क्वेश्चन हम यहाँ पे कवर करेंगे। In which schedule of the Indian constitution powers to the panchayat are stated. भाई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से शेड्यूल में जो है पंचायत के बारे में बताया गया, आप सभी को इसके बारे में पता ही होगा, पंचायत सिस्टम के बारे में पढ़ चुके थे। इलेवंथ शेड्यूल आता है ना ये वाला, तो इलेवंथ शेड्यूल में पंचायत के बारे में बताया गया था, अमेंडमेंट करके लाया गया था। और एट्थ शेड्यूल की जहाँ पे बात करते हैं इसमें 22 रिकॉग्नाइज जो 22 लैंग्वेजेस हैं हमारे पास उनके बारे में बताया जाता है, ऑफिशियल लैंग्वेजेस के बारे में बताया जाता है। इलेवंथ में जो है भाई पंचायत के बारे में बताया जाता है, तो इलेवंथ शेड्यूल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की बात कर लेते हैं। Which part of Indian constitution is known as code of administration. तो भाई कौन सा पार्ट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का ऐसा है जिसे कोड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन कहा जाता है, इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना क्योंकि ये बड़ा कम एग्जाम में पूछा जाता है, हो सकता है आपके एग्जाम में आ जाए। तो कौन सा पार्ट है भाई जिसे कोड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन कहा जाता है? पार्ट फोर। पार्ट फोर में आता क्या है? DPSP, directive principles of state policy आता है। इंडियन पॉलिटी के लेक्चर्स में आपको ट्रिक से समझाया सब कुछ। Directive directive principle of state policy आता है पार्ट फोर में। इन्हीं को कोड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन भी कहा जाता है क्योंकि भाई ये फंडामेंटल तो है नहीं, लेकिन सरकारों को बताया गया तरीके से किस तरह से काम वगैरह को करना है ना स्टेट वगैरह को, तो तभी कोड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन कहा गया। तो इसमें आर्टिकल कौन सा आता है? थर्टी सिक्स लेके फिफ्टी वन। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की बात कर लेते हैं। In which part of the Indian Constitution we find the provisions related relating to the citizenship? Indian citizenship, Indian Constitution की बात करेंगे, कौन से पार्ट में हमें सिटीजनशिप के बारे में बताया जाता है? तो बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन आप सभी के लिए रहना चाहिए। पार्ट सेकंड आपको पता है उसमें सिटीजन्स के बारे में आ जाता है, आर्टिकल फाइव से लेकर ग्यारह तक आता है, तो कोई डिफिकल्टी आपको यहाँ पर भी नहीं आ रही होगी। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा आपका टाइम लेना चाहूँगा।
Oliveboard की तरह से तरफ से कई तरह के मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड करे जाते हैं। आपको लास्ट टाइम भी बताया था, आज फिर से आपके लिए SSC CGL की बात करेंगे, उसका मॉक टेस्ट अवेलेबल है। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा SSC CGL के मॉक टेस्ट का भी, और साथ ही साथ आपको लिंक मिल जाएगा Oliveboard की एप्लीकेशन का भी। आप Oliveboard की एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो। और मॉक टेस्ट की बात करें, यहाँ पे एक फ्री मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलता है, आप मॉक टेस्ट भी अटेम्प्ट कर सकते हो और बाकी के मॉक टेस्ट भी आप यहाँ पे परचेज कर सकते हो। तो ये था Oliveboard की तरफ से जो मॉक टेस्ट प्रोवाइड करे गए थे वो, उसके बारे में अपडेट था। अब हम चलते हैं आगे फिर से अपने क्वेश्चन सीरीज की तरफ। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 37 हमने कवर कर लिया था, चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 38 की बात कर लेते हैं। The Chief Election Commissioner of India holds office for a period of, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया के, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं, ये कितने टाइम पीरियड तक ऑफिस में रहते हैं, इनका टर्म एक तरह से आपसे पूछा गया इनकी टर्म कितनी रहती है। तो सिक्स ईयर्स या जब तक प्रेसिडेंट की मर्जी होगी सिक्स ईयर्स, या फिर अगर सिक्सटी फाइव की एज होगी जो भी पहले आ रहा होगा, या पाँच साल या फिर साठ साल की उम्र हो जाएगी जो भी पहले आ रहा होगा। तो हमें पता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बात करेंगे इनकी टर्म होती है छः साल, या फिर अगर छः साल से छः साल का टेन्योर होने से पहले पहले पैंसठ साल के हो गए तो पैंसठ साल की उम्र में रिटायर हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर कर देना और शेयर को ज़रूर करना। बस हमें चाहिए आप हमारी अपनी तरफ से वीडियो को शेयर करो, आपकी तरफ से अच्छा रिस्पांस मिलना चाहिए हमें। हम उम्मीद उम्मीद क्या करते हैं, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि हमारी तरफ से और बेटर रिस्पांस आपके लिए मिलता जाएगा। बस चाहते हैं कि आप वीडियो को शेयर करते जाओ। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की बात कर लेते हैं। तो one rupee note bears the signature of, एक रुपये का जो नोट होता है उसमें किसका साइन होता है? Secretary, minister of finance, governor RBI, home minister, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। एक रुपए के नोट की यहाँ पर बात करी जा रही है, तो यहाँ पे option number A correct answer हो जाएगा। यहाँ पर बात करेंगे जो इशू करता है वो नहीं, कौन इशू करता है नोट्स वगैरह की बात करेंगे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा तो इशू करा जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करेंगे सिग्नेचर वगैरह किसके होते हैं, तो यहाँ पे जो सेक्रेटरी होते हैं फाइनेंस मिनिस्टर की मिनिस्टर की बात करेंगे, यहाँ पे जो सेक्रेटरी होते हैं वो साइन करते हैं। एक रुपए के नोट की बात करें, बाकी नोट में तो आपको पता है ना कि जो गवर्नर होंगे आरबीआई के उनके साइन होते हैं, लेकिन यहाँ पे एक रुपए के नोट के बारे में कहा गया तो सेक्रेटरी मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस यहाँ पर जो इनके साइन होते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन भी हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टी की बात कर लेते हैं। इंडेंजर्ड स्पीशीज की बात करेंगे, इंडेंजर्ड स्पीशीज के बारे में यहाँ पे कौन सी कहाँ पर बताया था, इन सभी के बारे में लिस्ट वगैरह कहाँ पर होती है आपसे वो पूछा गया है। तो रेड डाटा बुक आप सभी को पता होगा, आपने अगर इनके बारे में पढ़ा है तो यहाँ पे इंडेंजर्ड स्पीशीज के बारे में बताया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। एनिमल, प्लांट, फंजाई वगैरह जिसकी भी इंडेंजर्ड स्पीशीज होगी सबकी लिस्ट वगैरह होती है। और ये पब्लिश कौन करता है भाई? आई यू सी एन के द्वारा इसे पब्लिश करा जाता है। आई यू सी एन का मतलब international union for conservation of nature and natural resources. इसके हेडक्वार्टर कहाँ पर है वो आप रिसर्च करो, रिसर्च का सर्च करो, आपसे पता लग जाएगा आपको। और किसी को याद है तो कमेंट करके बताओ।
क्वेश्चन नंबर 41 की बात कर लेते हैं। Which of the following green house gases is in, और जो आपको पीडीएफ मिलेगा ना, आपको पच्चीस फेब से पीडीएफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप वीडियो पच्चीस फेब के बाद देख रहे हो, ऑलरेडी पीडीएफ अवेलेबल होगा हमारी एप्लीकेशन Aks Classes पर, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो यहाँ पे साथ में मार्क करा होगा, ठीक है, या उसको हेड या उसको रेड कलर से मार्क करा होगा या नीचे की तरफ यहाँ पे करेक्ट आंसर करके दिखा होगा, तो आपको साथ साथ सब कुछ मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41 की बात करते हैं। Which of the following green house gases is in largest concentration in the atmosphere. भाई इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है जो कि एटमॉस्फेयर में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है? Chlorofluorocarbon, nitrous oxide, carbon dioxide या फिर मीथेन। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो कार्बन डाइऑक्साइड होगा। देखो ये सभी हैं तो ग्रीन हाउस गैसेज ही हैं, लेकिन अगर एटमॉस्फेयर में कंटेंट के हिसाब से देखा जाए, कंसंट्रेशन के हिसाब से देखा जाए, तो सबसे पहले तो आते हैं वाटर वेपर। वाटर वेपर के बाद दूसरे नंबर पर आता है कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड के बाद तीसरे नंबर पर आता है मीथेन, मीथेन के बाद फोर्थ नंबर पर आता है नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड के बाद आता है ओजोन, और ओजोन के बाद आता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। समझ गए हो? तो ये पूरा का पूरा कंसंट्रेशन किसके ज़्यादा होती है उसके हिसाब से आपको बता दिया, ये भी इसको एक बार तैयार कर लेना। इसी के साथ आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 42 की बात कर लेते हैं। If a rock is brought from the surface of the moon to the earth, अगर कोई एक रॉक है उसे आप मून की सरफेस से अर्थ पर लेके, मून से अर्थ पर आप उसको लेकर आओगे तो क्या होगा? क्या उस रॉक का मास चेंज हो जाएगा, क्या उसका वेट चेंज होगा, क्या मास और वेट दोनों चेंज हो जाएंगे या दोनों सेम रहेंगे? तो आपको पता है उसका जो मास है, मास तो चेंज नहीं होने वाला, लेकिन वेट चेंज हो जाएगा, क्योंकि वेट आपको पता है ग्रेविटी को भी डिपेंड करता है। तो मून में तो ग्रेविटी वैसे वन बाई सिक्स हो जाती है ना अर्थ के, तो वहाँ पे वेट अगर करोगे तो कुछ अलग होगा, अर्थ में वेट कुछ अलग होगा, लेकिन मास मतलब उसका कितना बाहर है, है ना, तो मास उसका चेंज नहीं होने वाला, क्योंकि भाई जितना बाहर वहाँ पर है, जितनी क्वांटिटी उसमें वहाँ पर है, उतनी मैटर यहाँ पर भी रहने वाला है, सिर्फ फर्क ग्रेविटी का हो जाएगा, इसीलिए वेट चेंज हो जाएगा लेकिन मास चेंज नहीं होगा। जैसे आप यहाँ से अगर मून पे चले जाओगे तो आपका मास जो यहाँ पर है वहाँ पर भी रहेगा, लेकिन आपका वेट यहाँ पर, जैसे अगर मान अगर आपके यहाँ पे वेट सिक्सटी के जी है तो वहाँ पे जाके आपको कितना हो जाएगा, सिक्स के जी वेट हो जाएगा ना, क्योंकि उसी सॉरी सिक्स टेन के जी वेट हो जाएगा वहाँ पे, डिवाइड बाई सिक्स करना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे वन बाई सिक्स ग्रेविटी वगैरह हो जाती है। आगे चलते हैं, यहाँ पे थोड़ा बहुत कंसेप्ट आपको समझ आ रहा होगा, क्योंकि वहाँ पे जो ग्रेविटी है वन बाई जी होती है, इस तरह से मैं आपको करके बता रहा हूँ, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। जैसे अगर आपका वेट यहाँ पे, मैं सॉरी मैं आपको बोलता ना वेट सिक्सटी के जी है एम जी करके, जो भी वहाँ पे आ रहा होगा वन बाई सिक्स से डिवाइड कर देना। यहाँ पे थोड़ा सा आगे पीछे मैंने आपको समझा दिया है, लेकिन कहने का मतलब मेरा क्या है, यहाँ पे जो ग्रेविटी है, मून में जो ग्रेविटी होती है वो वन बाई सिक्स होती है अर्थ के। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री की बात कर लेते हैं। What type of electromagnetic radiation is used in the remote control of a television? अगर हम टेलीविजन का जो रिमोट कंट्रोल होता है वहाँ की बात करेंगे, कौन सी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन उसमें होती हैं। आप रिमोट यूज़ करते हो ना, चैनल चेंज करते हो, जो रिमोट कंट्रोल होता है उसमें कौन सी रेज निकलती है, कौन सी रेडिएशन होती है वहाँ पे, इंफ्रारेड रेडिएशन होती है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 44 की बात कर लेते हैं।
What is the source, एक बार नेक्स्ट वीडियो में बता देना कि आप चाहते हो कि जिस स्पीड में पढ़ा रहा हूँ क्या उसी स्पीड से पढ़ाऊँ या स्पीड को थोड़ा सा और कम कर दूँ या इतनी स्पीड ठीक वगैरह है, वो भी बता देना ताकि आने वाली वीडियोस में उस हिसाब से काम कर सकूँ। What is the source of electrical energy in an artificial satellite. आपने ऐसे कोई सैटेलाइट भेज दी, ठीक है, धरती का चक्कर लगाने के लिए सैटेलाइट भेज दी है, उसमें सोर्स क्या रहता है, उसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी कहाँ से आती है? सोलर सेल से, एक छोटा सा न्यूक्लियर रिएक्टर वहाँ पे बनाया होता है, डायनेमो होता है, फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो सोलर सेल यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। वहाँ पे आपको पता है कि वहाँ पे सोलर वगैरह लाइट का, सनलाइट का यूज़ करा जाता है इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए। हाँ, जब वो अर्थ की शेडो वगैरह पड़ती है उस टाइम के लिए बैटरीज जो है वो एनर्जी को स्टोर करके रखती हैं, बैटरी से काम लिया जाता है। लेकिन मैक्सिमम जो एनर्जी है वहाँ पे इलेक्ट्रिकल एनर्जी कहाँ से जनरेट की जाती है? सन से, यानी कि सोलर सेल यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, आप देखते भी होगे ना जहाँ पे जो आर्टिफिशियल से नासा के इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की बात करोगे, बाहर कितने बड़े बड़े सोलर सेल वगैरह लगे होते हैं। जर्मन सिल्वर की बात करेंगे, जर्मन सिल्वर जो किसका एलॉय है, जर्मन सिल्वर किस किस से मिलकर बना हुआ है आपसे वो पूछा गया है। तो यहाँ पे बना होता है ये कॉपर, जिंक और निकल से बना होता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैक्सिमम क्वांटिटी कॉपर की, फिर जिंक की, फिर निकल की होती है। तो कॉपर भी हो गया, जिंक भी हो गया और निकल भी हो गया, इन तीनों से क्या बना होता है, हमारा जर्मन सिल्वर बना होता है। इतना आप सभी को पता होना चाहिए। इसी के साथ आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Water boils at low temperature at higher altitudes. पानी जो है वो कम टेम्परेचर में बॉयल कर जाता है। आप हाइट में चले जाओगे, आप यहाँ पर हो, आप हाइट में पहाड़ के टॉप में चले जाओ, यहाँ पर आप देखोगे पानी जो है जल्दी बॉयल कर जाएगा, है ना। सेम पानी यहाँ पर भी है, सेम पानी वहाँ पर भी है, लेकिन जो यहाँ पर जो हाइट में जो पानी है वो जल्दी बॉयल करेगा, जल्दी उबल जाएगा। उसका रीज़न क्या है? क्योंकि जैसे आप हाइट में बढ़ते जाओगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता जाता है, प्रेशर कम होने के कारण बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। तो वहाँ पे हवा का प्रेशर कम होता है, एयर प्रेशर कम होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, तभी वाटर बॉयल जल्दी बॉयल कर जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की बात कर लेते हैं। जीन्स आपने सुना होगा, तो ये जो वर्ड जीन है ये पहली बार किसके द्वारा यूज़ करा गया था आपसे वो पूछा गया है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा जॉनसन। जॉनसन के द्वारा इनकी जो बुक थी आपको पता है जनरल जीन जो बुक थी जिसका नाम था जनरल वगैरह, वहाँ पे इस जीन वर्ड को यूज़ करा गया था। तो इस बुक में यूज़ करा गया था। तो पहली बार किसके द्वारा यूज़ करा गया था? जॉनसन के द्वारा यूज़ करा गया था। यहाँ पे दो ऑप्शन आपको और देखने को मिल जाएंगे इंपॉर्टेंट वाले, वैटसन और क्रिक। वैटसन और क्रिक की बात करेंगे, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है डीएनए का, उसके बारे में उन्होंने सबसे पहले बताया था। तो ये दो ऑप्शन भी याद रख लेना, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की बात कर लेते हैं। Which of the following does not have, which of the following does not have blood but undergoes respiration. इनमें से क्या है जिसमें ब्लड नहीं होता लेकिन फिर भी रेस्पिरेशन का प्रोसेस चलता है? कॉकरोच में ब्लड होता है बिल्कुल, स्टेल में होता है, कंगारू, सिर्फ हाइड्रा जो उसमें ब्लड तो होता नहीं बट फिर भी रेस्पिरेशन का प्रोसेस चलता रहता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 49 की बात करते हैं। और जहाँ तक बात की साइंस की, कि साइंस की लेक्चर्स को कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे, आपको बताना चाहूँगा आप एक बार जाओ, साइंस की प्लेलिस्ट को अपडेट कर दिया हुआ है, सीक्वेंस में वीडियोस को अरेंज करा हुआ है, आप जाके वीडियोस वहाँ पे देख सकते हो।
विच इंडिया, अच्छा which Indian origin women has recently won the world food prize. World food prize 2021 जो किसके द्वारा जीता गया था आपसे ये पूछा गया था। तो ये current affairs का क्वेश्चन है, शकुंतला हरक सिंह यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको बताना चाहूँगा एप्लीकेशन में 25 तारीख के बाद जल्दी हम यहाँ पर क्या करेंगे, आपके लिए एक सीरीज भी ला रहे हैं current affairs की, आठ हज़ार, सॉरी आठ हज़ार बोल रहा हूँ, ज़्यादा हो जाएंगे, 800 से लेके 1000 क्वेश्चन की सीरीज हम चलाएंगे, सिर्फ current affairs पर बेस्ड रहने वाली है। वो 2021 से स्टार्ट होगी, अभी तक वो कंटिन्यू मिक्स क्वेश्चन फॉर्म पे रहने वाले हैं। पहले मंथली current affairs चलाएंगे, फिर ये भी चलाएंगे। ये फ्री रहने वाला है एप्लीकेशन पे, 25 तारीख से आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। फिलहाल एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रख देना। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 50 की बात कर लेते हैं। The theme for of world press freedom day, world press freedom day की थीम क्या थी, ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ। ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 51 की बात कर लेते हैं। बिविल्डर की बात करेंगे, इसका सिनोनिम आपसे एक तरह से पूछा कि क्या सिनोनिम होता है, इसका मतलब होता है कंफ्यूजन, समझ गए हो। तो यहाँ पे कंफ्यूजन जैसा परप्लेक्स आपको देखने को मिल रहा है, परप्लेक्स इसका क्या हो जाएगा, सिमिलर मीनिंग हो जाएगा। और अगर इसके अपोजिट की बात करेंगे तो एनलाइटन इसका अपोजिट हो जाएगा, है ना। 52 की बात करते हैं तो find the measure of the greatest length which can measure 24 metre, 32 metre, 44 metre respectively. अब आप ये बेसिक सा क्वेश्चन है एलसीएम एचसीएफ का, ऐसी कंडीशन ग्रेटेस्ट लेंथ के बारे में पूछा गया, आप सिंपल एचसीएफ निकाल दोगे। तो इसका कंसेप्ट अभी समझाऊंगा नहीं क्योंकि हम पहले पढ़ चुके हैं, यहाँ पे सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करके बताऊंगा। तो भाई 24 का, 32 का और 44 का एचसीएफ लेना है। आपको शॉर्टकट तरीका बताया, वो गैप देख लो कितना आ रहा है, 8 का गैप आ रहा है, कितना गैप आ रहा है, 12 का गैप आ रहा है। तो क्या 8 के टेबल में जाता है, 8 के टेबल में आता है, ये तो 8 के टेबल में आता नहीं, इनका भी गैप ले लो 4 आ जाएगा। तो 4 के टेबल में ये भी आता है, 4 के टेबल में ये भी आता है, 4 के टेबल में ये भी आता है, तो 4 एचसीएफ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, वो भी हमारा ऑफिशियल है, वो भी जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो। सॉरी 53 क्वेश्चन की बात करते हैं। कहा गया है starting from a point P, एक पॉइंट पी से स्टार्ट कर दो सचिन 20, इसको हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। एक पॉइंट पी है, मान के चलो ये वो पॉइंट पी है, यहाँ से स्टार्ट करते हुए सचिन जो 20 मीटर साउथ की तरफ जा रहा है, सचिन 20 मीटर साउथ की तरफ आ गया, ये वो पी पॉइंट था। सचिन चलते हुए 20 मीटर साउथ की तरफ आ गया, फिर वो लेफ्ट साइड टर्न करता है, लेफ्ट साइड मतलब इस तरफ टर्न कर रहा है, और कितना आता है वो 30 मीटर आ जाता है, इस साइड वो 30 मीटर आ गया। फिर कहा वो दोबारा से लेफ्ट साइड टर्न करता है, यहाँ से लेफ्ट साइड कहाँ पर, मतलब ऊपर की तरफ जाएगा, 20 मीटर टर्न कर रहा है ना, तो 20 मीटर इसी के बराबर हो गया। अब वो यहाँ पर आ चुका है। फिर से दोबारा लेफ्ट साइड टर्न करता है, 40 मीटर जाता है, अब लेफ्ट इस तरफ हो जाएगा, कहाँ कितना जा रहा है 40 मीटर, 30 तो ये था, 10 स्टेप और आगे चल जाएगा, मतलब यहाँ पे 40 मीटर आ गया। और जब यहाँ पहुंचता है, ये पॉइंट क्यू नाम दिया हुआ है, तो बताओ how far and in which direction is the point Q. ये जो पॉइंट क्यू है वो कौन सी डायरेक्शन में कितनी दूरी पर है, आपको पता है इसके हिसाब से क्यू जो वो इस तरफ आ रहा है, इस डायरेक्शन में आ रहा है, इस डायरेक्शन में कौन सी साइड होती है, वेस्ट साइड होती है, और कितनी दूरी पर है, 30 तो ये था और बचेगा 10, 10 metre west. Option number C correct answer हो जाएगा।
चलते हैं यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Which part of Jammu and Kashmir reorganisation act 2019 relates to high court? भाई जम्मू कश्मीर री ऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 की बात करें, इसके कौन से पार्ट में हाई कोर्ट के बारे में बताया गया है, उसके बारे में मेंशन करा गया। तो पार्ट एट ये ट्रिक्स के हम समझ चुके हैं। जम्मू जेके पी एस I G K की प्ले लिस्ट है, वहाँ पे दो वीडियोस भी हमने कंप्लीट किया हुआ है, जाके वीडियो जरूर देख लेना। तो यहाँ पर जो आज का आपका सेशन यहाँ पे खत्म हो जाता है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो को शेयर भी करोगे। थैंक यू, जय हिंद।